तो Hello Dosto, आज का जो वीडियो बिल्कुल से एक डिफरेंट वीडियो है, बिल्कुल से एक अलग तरीके का वीडियो है। Because दोस्तों मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि दोस्तों अगर मान लो आपकी आपको एक smartphone खरीदना, आपका बजट कुछ भी हो, 15,000 हो, 30,000 हो या फिर 50,000 भी आपका बजट क्यों ना हो, उस बजट के साथ मान लो कि सपोज that आपका बजट 15,000, तो 50,000 के बजट के साथ आपको मार्केट में अभी के करंट डेट के हिसाब से बहुत सारे smartphone देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों इतने smartphone में आप कंफ्यूज जाते हो, आखिर इन सभी smartphone से हमारे नीड के अकॉर्डिंग, हमारे काम के अकॉर्डिंग कौन सा smartphone बेस्ट होने वाली है। तो उसके लिए आप फिर गूगल पे सर्च करते हो या फिर दोस्तों आप यूट्यूब पे सर्च करते हो, तो दोस्तों वहाँ पे आपको वीडियोज़ वगैरह, सर्च रिजल्ट वगैरह देखने को मिल जाती है। बट दोस्तों यूट्यूब पर जो वीडियोज़ वगैरह आप देखते हो वहाँ पे आपको वीडियोस में दिखाया जाता है टॉप 5 फोन्स, टॉप 10 फोन्स या फिर टॉप 20 फ़ोन। तो यहाँ पे फिर से आप कंफ्यूज कंफ्यूज तो आप पहले से ही रहते हो क्योंकि इतना सारा smartphone रह, रहता है एंड उसके बाद भी आप कंफ्यूज जाते हैं आखिर अब इन 5 फ़ोन्स में, आखिर इन टॉप 10 फ़ोन्स में हमारे लिए कौन सा smartphone बेस्ट है। तो don't worry दोस्तों, आज का जो ये वीडियो है, इस वीडियो में मैं अगर आपका बजट 15,000 है तो 15,000 के रेंज के हिसाब से टॉप 1 फ़ोन लेके आया हूँ। ये जो फ़ोन है दोस्तों, अगर आप कोई भी पर्पस से ये फ़ोन ले रहे हो, चाहे दोस्तों आप इसे गेमिंग के लिए ले रहे हो या फिर दोस्तों आप डे टू डे लाइफ के लिए ले रहे हो, ये जो फ़ोन है दोस्तों ये आपके लिए बेस्ट होने वाला है, ये मैं आपको लिख के बोल सकता हूँ। एंड साथ ही दोस्तों इस वीडियो में ये जो smartphone है, जिस smartphone के बारे में मैं अभी बताने वाला हूँ, इस smartphone के जो फुल्ली स्पेक्स के बारे में, जो भी इस स्पेक्स वगैरह हमें इस smartphone में देखने को मिल रहा है, इस सभी के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। एंड साथ ही लास्टली इस फोन के जो भी प्रोज है, जो भी कॉन्स है, ये मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूं। तो अगर दोस्तों अगर ये वीडियो आप लास्ट तक देख लेते हो एंड आपका बजट अबाउट 15,000 है तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बेस्ट है। एंड दोस्तों ये जो फ़ोन भी बता रहा हूँ वो भी दोस्तों आपके लिए बेस्ट है। इससे अच्छा फ़ोन अभी के करंट डेट के हिसाब से आपको मार्केट में अंदर 15,000 नहीं देखने को मिला है। सो वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल होने वाली है, तो चले करते वीडियो को फटाक से start without wasting a second. तो दोस्तों अगर आपका बजट 15,000 है एंड अंडर 15,000 अगर आप एक बेस्ट smartphone खरीदना चाहते हो, आपका पर्पस कुछ भी हो उस smartphone को लेके, चाहे आप इस smartphone के साथ एक अच्छी गेमिंग करना चाहते हो या फिर दोस्तों आप इस smartphone को डे टू डे लाइफ में यूज लेना चाहते हो, तो दोस्तों आपका पर्पस कुछ भी हो तो यहाँ पे दोस्तों अंडर 15,000 जो एक smartphone देखने को मिल जाती है, जो एक बेस्ट smartphone देखने को मिल जाती है, वो दोस्तों हमें मोटोरोला की तरफ से देखने को मिलती है, Motorola G40 fusion. And ये जो smartphone है ये दोस्तों आपको फ्लिपकार्ट पे अंदर 15,000 देखने को मिल जाएगी। इसके दो वेरिएंट आपको देखने को मिलेगी, एक four G B sixty four G B and second दोस्तों आपको six G B and one twenty eight G B. इसका जो बेस्ट वेरिएंट है four G B sixty four G B वो अप्रॉक्स से आपको 14,499 रुपीज़ में देखने को मिल जाएगी। एंड जो इसका अपर वेरिएंट है वो दोस्तों आपको अप्रॉक्स से 15,499 रुपीज़ में देखने को मिल जाएगी।
एंड ये जो smartphone है ये दोस्तों बेस्ट smartphone है, because दोस्तों इस smartphone में आपको बहुत ही अच्छे से स्पेक्स देखने को मिल जाती है। जो सबसे पहला चीज़ है इस smartphone में आपको एक आईपीएस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसमें कि आपको एक 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाती है। एंड इस डिस्प्ले में आपको एच डी आर टेन का भी सपोर्ट देखने को मिल जाती है। तो ऑल ओवर डिस्प्ले की बात करूँ तो जब आप इसके साथ गेमिंग करने जाओगे इस डिस्प्ले के साथ तो दोस्तों आपको बहुत ही ज़्यादा स्मूथनेस महसूस होगा। एंड आप मल्टीमीडिया भी यूज़ करना चाहते हो, वीडियोज़ वगैरह देखना चाहते हो, वहाँ भी दोस्तों आपको बहुत ही एक अच्छा कलर देखने को मिल जाएगी। और अगर दोस्तों आपको एक क्लीन इंटरफेस पसंद है, एक क्लीन यूआई पसंद है अपने फ़ोन का, आपको वहाँ पे ब्लोटवेयर्स वगैरह पसंद नहीं है, एक बिल्कुल से फ्री इंटरफेस पसंद है, तो उसके लिए भी यहाँ पे आपको एक स्टॉक एंड्रॉयड देखने को मिल जाती है, जो कि दोस्तों एंड्रॉयड 11 पे रन करेगी। एंड नेक्स्ट आप बात कर ले इस smartphone की पावर की, इस smartphone की चिपसेट की, तो इस smartphone में आपको एक स्नैपड्रैगन का seven thirty two G processor देखने को मिल जाएगी, जो कि दोस्तों एट एन एम पे बेस्ड रहेगी। एंड साथ ही दोस्तों ये जो प्रोसेसर है वो दोस्तों आपको ऑक्टा कोर प्रोसेसिंग सिस्टम के साथ देखने को मिल जाएगी। इसकी जो प्राइमरी दो कोर्स रहेगी वो दोस्तों आपको 2.3 गीगाहर्ट्ज़ पे बेस्ड रहेगी। एंड सेकेंडरी जो सिक्स कोर्स रहेगी इस फ़ोन प्रोसेसर की वो दोस्तों आपको 1.8 गीगाहर्ट्ज़ पे बेस्ड रहने वाली है। एंड नेक्स्ट जीपीयू के मामले में अगर बात करें तो यहाँ पे आपको एड्रेनो का 618 एक जीपीयू भी देखने को मिल जाती है। एंड नेक्स्ट इस smartphone में आपको डबल नैनो सिम का भी सपोर्ट देखने को मिल जाती है। एंड अगर इस smartphone में आप अगर एक सिम को यूज़ करते हो तो सेकेंडरी जो नैनो सिम का स्लॉट है वहाँ पे आप एसडी कार्ड भी लगा सकते हो एंड अपने फ़ोन के स्टोरेज को two hundred fifty one G B तक का आप एक्सटेंड कर सकते हो। एंड यहाँ पे पोर्ट के, यहाँ पे चार्जिंग पोर्ट के मामले में यहाँ पे आपको एक टाइप सी देखने को मिल जाए। एंड साथ ही U F S two point one and L P D D R four RAM का भी सपोर्ट इसके स्टोरेज एंड रैम में देखने को मिल जाती है। एंड नेक्स्ट आप बात कर लेते हैं इस फोन की कैमरे की, तो यहाँ पे आपको रियर साइड में एक ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाती है, जो कि दोस्तों इसका जो प्राइमरी सेंसर है वो दोस्तों आपको 64 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाएगी, जिसका कि अपर्चर आपको 1.7 देखने को मिल जाएगी। एंड सेकेंडरी जो कैमरा देखने को मिल जाएगी वो दोस्तों 8 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाएगी, जो कि दोस्तों अल्ट्रा वाइड कैमरा होने वाली है। एंड साथ ही इसका अपर्चर आपको यहाँ पे 2.2 देखने को मिल जाएगी। एंड एक लास्ट कैमरा आपको डेप्थ 2 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाएगा, जिसका कि अपर्चर आपको यहाँ पे 2.4 देखने को मिल जाएगा। सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पे दोस्तों आप इस कैमरे के साथ, इस रियर कैमरे के साथ यहाँ पे आप 4K वीडियो शूट कर सकते हो विथ 30 FPS के साथ। एंड फ्रंट की बात करूँ तो यहाँ पे आपको एक 16 मेगापिक्सल का 2.2 अपर्चर के साथ एक सेंसर देखने को मिल जाती है। एंड इस कैमरे के साथ आप यहाँ पे 1080p में आप 30 FPS, 60 FPS या फिर 240 FPS तक यहाँ पे आप वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो। एंड यस, इस फ़ोन में आपको एक three point five M M का जैक भी देखने को मिल जाती है, जिसके हेल्प से दोस्तों आप अपने फ़ोन में ईयरफोन्स वगैरह भी यूज़ कर सकते हो। एंड सिक्स थाउजेंड एम एच की एक ह्यूज बैटरी देखने को मिल जाएगी, जिसके साथ अगर आप गेमिंग भी करते हो तो बहुत ही अच्छा आपको बैकअप देखने को मिल जाती है। अगर आप डे टू डे लाइफ अगर इसे यूज़ करोगे तो दोस्तों आपको और भी ज़्यादा और भी ज़्यादा बैकअप वगैरह देखने को मिल जाएगी। एंड साथ ही यहाँ पे आपको एक ट्वेंटी वाट का चार्जर भी इस फोन में देखने को मिल जाएगी। तो ऑल ओवर बात करो तो यहाँ पे आपको स्पेक्स अंदर 15,000 के अकॉर्डिंग बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाती है। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं इस फोन की प्रोज की, इस फोन की कॉन्स की। तो इस फोन की प्रोज की पहले हम बात करें तो वो है दोस्तों इस डिस्प्ले में आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाती है। एंड साथ ही दोस्तों आपको एक स्नैपड्रैगन का सेवन थर्टी जी का एक अच्छा प्रोसेसर देखने को मिल जाती है अंदर 15,000। एंड हाँ, यहाँ पे आपको एक स्टॉक एंड्रॉइड देखने को मिल जाती है, जो कि दोस्तों आपके यूआई को, आपके फ़ोन के इंटरफेस को बहुत ही अच्छा देखने को मिल जाता है। सिक्स थाउजेंड एम एच बैटरी, जो कि दोस्तों अगर आप डे टू डे लाइफ इसे यूज़ करते हो तो आपको बहुत ही ज़्यादा अच्छा बैकअप देखने को मिल जाएगी। एंड नेक्स्ट आप इस फोन की कॉन्स की बात करो तो यहाँ पे कॉन्स वगैरह आपको कुछ ज़्यादा नहीं, बस एक जो कॉन्स मुझे लगी मेरे हिसाब से लगा कि इस फोन में आपको एक ट्वेंटी वाट का चार्जर देखने को मिल जाती है, जो कि दोस्तों यहाँ पे आपको थोड़ी कम देखने को मिल जाती है। वैसे आपको यहाँ पे सिक्स थाउजेंड एम एच की ह्यूज बैटरी देखने को मिल जाती है, तो आपको ऐसे कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। एंड सेकंड जो एक कॉन है ये दोस्तों आपको थोड़ी हैवी महसूस होगी, ये दोस्तों ये आपको कुछ ज़्यादा थिक महसूस होगी ये फ़ोन, मतलब स्टाइल के मामले में, यहाँ पे लुक के मामले में यहाँ पे दोस्तों ये फ़ोन उतना अच्छा देखने को नहीं मिल जाती है। तो दोस्तों यही था ऑल ओवर ये फ़ोन। एंड मैं अभी भी बोल रहा हूँ दोस्तों, अगर आपका 15,000 बजट है तो इससे अच्छा smartphone अभी के फिलहाल के डेट के अकॉर्डिंग आपको देखने को नहीं मिलने वाली है। तो आप जाओ, आप इस smartphone को बाय कर सकते हो। अगर आपका बजट 15,000 तो जल्दी जाओ, इस smartphone को अभी फ्लिपकार्ट पे आप बाय कर सकते हो। एंड आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई तो मुझे कमेंट में बताना नीचे। एंड अगर आपका कुछ और भी सवाल है, कुछ और क्यूरी है, अगर आपके मन में कुछ सवाल है तो आप कमेंट के जरिए मुझे पूछ सकते हो एंड डेफिनेटली मैं अगला वीडियो उस पर बना दूंगा। तो दोस्तों तब तक के लिए जय हिंद, इसी तरह के वीडियो के साथ मिलता हूँ नेक्स्ट टाइम।